तो आज मैं आप सभी को बताने वाला हूँ कि स्पॉन्जी वाला जो रसगुल्ला होता है वो कैसे बनाया जाता है और घर पे हम कैसे बना सकते हैं। तो वीडियो को कर दीजिए लाइक और चलिए स्टार्ट करते हैं।
सो हेलो गाइस, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का Soni kitchens में। एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे है, बस अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलती रहे।
उसको कुछ भी ज़्यादा उबालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो बस अब एक उबाल आने तक का हम वेट करेंगे। तो जो हमारी चाशनी है वो उबाल आने ही वाला है, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। और उसके बाद हम इसमें जो रसगुल्ले हैं वो हम डालेंगे। तो देखिए थोड़ा सा चाशनी में को साफ़ करने के लिए हाइड्रो पाउडर मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ। ये अगर आपके पास नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप मत डालो। तो मेरे पास जो चीनी है वो मोटी वाली चीनी है, तो इसको साफ़ करने की ज़रूरत नहीं है, इसीलिए मैंने दूध नहीं डाला इसमें। हाँ, अब उसके बाद थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे रीठा। रीठा एक झाग बनाने के लिए यूज़ किया जाता है। रीठे को पानी में भिगा के रखना है और उसके बाद वही वही जो पानी है वो थोड़ा सा चाशनी में डाल देना है। तो उससे क्या होगा, बहुत ज़्यादा झाग बनने लग जाएगा। तो इससे क्या होगा, जो हमारे रसगुल्ले हैं नीचे डूबे हुए रहेंगे, बिल्कुल कवर्ड रहेंगे। तो बस जैसे ही झाग ऊपर आए इसमें सारे रसगुल्ले अपने डाल देने हैं जितने भी हैं। और उसके बाद इसको आपने पाँच मिनट तक टच नहीं करना। और जो गैस का फ्लेम है उसको इस हिसाब से सेट रखना है कि ये जो चाशनी है वो बाहर भी ना गिरे पतीले के और नीचे भी डाउन भी ना रहे, मतलब इस तरह से भी ना रहे और ये बिल्कुल बाहर भी ना जाए, मतलब एक टाइप से सेट रहे कि चाशनी बाहर नहीं जानी चाहिए बस। और उसके बाद इसको पाँच मिनट तक उबलने देंगे। पाँच मिनट तक हमें बिल्कुल भी टच नहीं करना। पाँच मिनट में ये फूलेंगे, अगर हमने टच किया तो ये टूट भी सकते हैं। तो पाँच मिनट हो चुके हैं ऑलमोस्ट। तो आप देखते हैं कि क्या है हमारे जो रसगुल्ले कैसे फूले हैं और फूले भी हैं कि नहीं, कैसे बन रहे हैं। तो क्या करना है, हमें कड़छी में थोड़ा सा पानी लेना है और उसके ऊपर जो पानी है, पानी को ऐसे इसके ऊपर घुमा देना है। इसमें मतलब पानी डाल देना है, कहने का मतलब है। पानी डालने से क्या होगा कि ये जो चाशनी पाँच मिनट से उबल रही है वो गाढ़ी बहुत ज़्यादा हो गई होगी चाशनी, तो वो वापस से जो है पतली हो जाएगी चाशनी, तो इसीलिए इसमें पानी डाला जाता है। तो चाशनी थोड़ी ज़्यादा ही गाढ़ी है तो मैं थोड़ा सा पानी और डाल देता हूँ। तो ये देखिए एक कड़छी मैंने पानी और डाल दिया है इसमें। अब इसको फिर से ऐसे दो तीन मिनट या चार मिनट तक इसको ऐसे ही पकने देंगे। ये देखिए जब तक ये चाशनी के ऊपर रसगुल्ले तैरते हुए दिखाई दे रहे हैं, इसका मतलब कि ये कच्चे हैं। आप वीडियो को बैक करके देखो तो बिल्कुल ये चाशनी के ऊपर ये जो रसगुल्ले हैं ये चाशनी के ऊपर तैर रहे हैं, तो इसका मतलब ये कच्चे हैं। तो ऐसे ही तीन चार मिनट के बाद हम धीरे धीरे करके पानी डालते रहेंगे। अब इसमें तीन चार मिनट फिर से हो चुके हैं तो पानी हम फिर से एक कड़छी उसमें डाल देते हैं और वो भी धीरे धीरे करके डालेंगे। तो अगर एक ही बार में ये झाग जो है नीचे बैठ जाता है तो आप क्या करें कि जो पानी डाल रहे हैं गैस के फ्लेम को हाई पे कर लें, उसके बाद डालें और वापस से फिर से मीडियम पे कर दें या लो पे कर दें, मतलब जिस हिसाब से आपका बर्तन है वो सेट होता है उस हिसाब से आप गैस को रखें। तो बस ऐसे ही दो चार मिनट तक फिर से हम उबलने देंगे और उसके बाद देखते हैं दो चार मतलब करीब आपको पंद्रह से बीस मिनट इसमें लग सकते हैं इसको पकाने में। तो बीस मिनट तो लगते ही लगते हैं पकाने में इसको, और उससे कम टाइम लगा तो कच्चा रह जाएगा। तो उसके बाद हम तीन चार मिनट के बाद फिर से हम क्या करेंगे, इसमें पानी डालेंगे और हर बार से हर बार जब पानी डालेंगे तो उससे हर बार थोड़ा थोड़ा ज़्यादा करते जाना है। जैसे इस बार मैंने कड़छी को फुल भर के डाला पानी और ऐसे ही आपको चार से पाँच बार प्रोसेस करना पड़ेगा, तब जाके आपके जो रसगुल्ले हैं वो बिल्कुल सही से पकेंगे। तो देखिए मैं थोड़ा सा टच करके इसको देख रहा हूँ कि अंदर तक बिल्कुल पक चुके हैं या नहीं और क्या सीन है इनका। तो ये बिल्कुल पके हुए मुझे लग रहे हैं, लेकिन अब क्या करना है कि उसको हम गैस बंद कर देते हैं। तो गैस बंद करने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि ये अच्छे से डूबे हुए हैं कि नहीं। चाशनी के नीचे अगर ये डूब जाते हैं तो इसका मतलब बिल्कुल अच्छे से पक चुके हैं। तो देखिए फ़िलहाल अभी हल्के हल्के ऊपर दिखाई दे रहे हैं चाशनी के। देखिए टेन परसेंट जो पार्ट है इनका ये ऊपर दिख रहा है, तो इसका मतलब ये बिल्कुल सही से पक चुके हैं। मैंने इसमें पाँच बार पानी डाला है और एंड में मैंने अभी गैस बंद कर दिया है और गैस बंद करके ही मैंने इसमें और पानी डाल दिया है जैसा आपने देखा। और ये जो टेन परसेंट पार्ट इनका ऊपर दिखाई दे रहा है ये भी अब डूब चुका है। तो बस अब इसको छोड़ देते हैं ठंडा होने के लिए। ठंडा होने के बाद मैं आप सभी को इसका फ़ोटो दिखाता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों ठंडे होने के बाद और मैं इसमें हाथ लगा सकता हूँ और ये बिल्कुल वाइट हो चुके हैं क्योंकि इसमें ज़्यादा पानी है, चाशनी कम है। तो स्पॉन्जी वाले आप सभी को पता है मीठे कम होते हैं, तो इसमें मीठा कम है क्योंकि इसमें पानी ज़्यादा होता है। तो देखिए पानी में हमने काफ़ी ज़्यादा डाल रखा है, चाशनी कम है और ये बहुत ज़्यादा स्पॉन्जी है, जैसे कि आप देख ही रहे हो कि ये देखिए मैं बिल्कुल इसको दबा दे रहा हूँ फिर भी, और इसमें जैसे ही मैं डालूँगा तो ये वापस से फूल जाएगा और जैसे जैसे फूलते जाएंगे ये नीचे और ज़्यादा बैठते जाएंगे। और ये देखिए मैं आपको इसको अच्छे से दबा के दिखाता हूँ, बिल्कुल कॉटन की तरह है, रुई नहीं होती रुई उसी की तरह है बिल्कुल। और ये अगर चाहते हम तो थोड़ा बहुत बेकिंग पाउडर लगा के इसको और ज़्यादा फुला सकते थे, लेकिन बहुत ज़्यादा फूलते तो ये जो क्रैकिंग आपको दिख रही है ना, ये फट जाते फट जाते रसगुल्ले। तो इसीलिए मैंने इसको ज़्यादा नहीं फुलाया, इतना बहुत होता है। And thank you so much guys.
तो दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में जरूर बताइए, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thank you so much. मिलते हैं।